हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम M A history M H I zero six का लेसन टू पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर हमारे लेसन का नाम रहेगा शिकार संग्रहण प्रारंभिक कृषि समाज पशुचारण। लेसन इंपॉर्टेंट है और इस लेसन से अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन बनकर आता है। इस लेसन के अंदर हम डिटेल में समझेंगे कि किस प्रकार से विकसित हुआ शिकार संग्रहण समाज, प्रारंभिक कृषि समाज और पशुचारण समाज, क्या प्रोसेस था विकास होने का, इसके बारे में यहाँ पे हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। इस लेसन को हम दो पार्ट में कवर करेंगे। आज का जो हमारा वीडियो रहेगा ये पार्ट वन की रहने वाली है। पार्ट वन के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं पुरापाषाण युग की प्रमुख विशेषताओं के बारे में। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं, डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले मैं बात करूँ कि पुरापाषाण युग, जिसका टाइम पीरियड अगर हम देखें तो पच्चीस लाख ईसा पूर्व से लेकर दस हज़ार ईसा पूर्व तक का पूरा टाइम पीरियड हम कवर करते हैं पुरापाषाण काल के अंदर में। और जो ये टाइम काल है ना, अलग अलग बुक्स के अंदर में, अलग अलग साइट्स के ऊपर अगर जाओगे गूगल के ऊपर में, तो थोड़ा सा डिफरेंस मिलेगा, क्योंकि एग्जैक्ट हमारे पास कोई नंबर नहीं है, एक अनुमान लगाया जाता है। किस हिसाब से अनुमान लगाया जाता है? तो जो कार्बन फोर्टीन विधि होती है, जिसके थ्रू हम किसी भी चीज़ का डेट पता करते हैं कि कितना अवधि पुराना रहा होगा, कितना टाइम पुराना रहा होगा, उसके थ्रू एक अंदाज़ा लगाया जाता है कि इतने टाइम पीरियड के अंदर में ये चीज़ें रही होंगी, इसके हिसाब से हम यहाँ पे बोलते हैं। पुरापाषाण का अर्थ क्या होता है कि पुराना पत्थर का युग, पुरा मतलब पुराना और पाषाण मतलब पत्थर, तो पुराने पत्थरों के युग को हम पुरापाषाण युग कहते हैं। पुरापाषाण युग के अंदर में आपको तीन पार्ट मिलते हैं, ठीक है, जिसको हम पूर्व, मध्य और उत्तर भाग में विभेद करते बांटते हैं। ठीक है, यहाँ पे दिख जाएगा आपको पूर्व पुरापाषाण काल, मध्य पुरापाषाण काल, उत्तर पुरापाषाण काल। अब इसको तीन भागों में क्यों बांटा जाता है और किस आधार पे बांटा जाता है, ये क्वेश्चन रहता है। क्यों बांटा जाता है अगर इसके बारे में बात करूं तो जैसे ये हिस्ट्री है, हिस्ट्री एक बहुत लंबा पूरा प्रोसेस, लंबा पार्ट है। इसके अंदर में अलग अलग पार्ट्स में इसको स्टडी किया गया है। जो भी वहाँ पे प्रमाण मिले ना, जो भी वहाँ पे पुरातात्विक स्रोत मिले, प्रमाण मिले, उसके आधार पर इसको अलग अलग पार्ट में बांट दिया गया कि इस प्रमाण के आधार पर इतना बड़ा जो टाइम पीरियड है, गैप है, वो इस वाले अंदर में आता है, ये वाला इतना बड़ा टाइम पीरियड है, गैप है, ये इसके अंदर में आता है, ऐसे करके बांटा गया। तो जो सबसे पहला जो आरंभिक काल था उसको हम पुरापाषाण काल बोलते हैं, जिसके अंदर में सबसे ज्यादा प्रमाण मिले और प्रमाण जो थे ना एक ही तरह के थे पर विकसित होते चले गए। फर्स्ट वाला मिला, मान लो तीन तरह के लोग मिले, जो एकदम डम है, थोड़ा सा इंटेलिजेंट, और लास्ट वाला सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट। इस तरह से तीन लड़के मिले, पर तीनों के जो पेरेंट्स थे ना एक ही थे, तो उसको एक ही ग्रुप में रखा गया। तो इस तरीके से समझ लो। तो सबसे पहला वाला जो मिला ना पूरा पाषाण काल मिला, जिसके अंदर में तीन आ जाते हैं, ठीक है, पूर्व पुरापाषाण काल, मध्य पुरापाषाण काल और उत्तर पुरापाषाण काल। यहाँ पे नाम के अंदर में भी थोड़ा सा डिफरेंस यहाँ पे कई बार देखने के लिए मिलता है, तो अलग अलग जगह पे अलग अलग थोड़े से नाम भी होते हैं, बट आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा क्या चीज़ है। यहाँ पे हम आज की इस वीडियो के अंदर में सिर्फ पूर्व पुरापाषाण, यहाँ पे जो आपका पुरापाषाण काल है इसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं, और पुरापाषाण के जो तीनों बॉडी है आपका पूर्व पुरापाषाण काल, मध्य पुरापाषाण काल और उत्तर पुरापाषाण काल, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। अब यहाँ पे पूर्व पुरापाषाण काल के बाद यहाँ पे मध्य पाषाण काल आ जाता है और इसके बाद उत्तर पाषाण काल आ जाता है, ठीक है। उत्तर पाषाण काल कह लो या आधुनिक पाषाण काल कह लो, ठीक है, या आधुनिक काल कह लो, तो इस तरीके से मॉडर्न एज यहाँ पे शुरुआत हो जाता है तो तीसरे टाइम पीरियड के अंदर में। और इसी तरीके से हम तीन पार्ट में हिस्ट्री को बांट कर स्टडी करते हैं, ठीक है, समझ में आता है। तो ये तो आपका बेसिक हो गया चीज़ें कि ये चीज़ ऐसे चल रही हैं। इसको अब आपने समझ लिया कि क्यों बांटा जाता है, किस आधार पे बांटा जाता है, इसके बारे में अगर हम डिस्कस करें तो जो भी वहाँ से औजार प्राप्त हुए ना, जो भी वहाँ से पत्थर मिले, जो भी औजार मिले, जो भी तकनीक हमें लगा देख कर कि हाँ इसके अंदर में इस तकनीक का उपयोग किया गया, इसके अंदर में जो लॉजिक बनाया गया कि जिस हिसाब से औजार बनाने का जो तरीका था, जो इम्प्रूव किया गया, उसके आधार पर ना इसको हमने अलग अलग पार्ट में बांटा। मान लो एक जगह हमने खुदाई करी, खुदाई करने के बाद इस जगह पे जो पत्थर मिले ना, जो बड़े बड़े थे पत्थर, बड़े बड़े पत्थर थे, उसके अंदर में ज़्यादा चीज़ें नहीं थी, शार्पनेस नहीं था, ठीक है, नॉर्मली बड़े बड़े पत्थर थे, पर एक समझ में आता था कि औजार की तरह से इसका उपयोग किया जाता था। वहीं से थोड़ा सा बाजू में हटकर थोड़ा सा खुदाई किए तो यहाँ से जो पत्थर मिले वो थोड़े से शार्प थे, हल्के थे, शार्प थे। उसके बाद थोड़ा सा और आगे हटकर हमने खुदाई किया तो वहाँ से जो प्रमाण मिले वो बहुत ज़्यादा शार्प थे, बहुत ज़्यादा हल्के थे, बहुत ज़्यादा नोकीले थे, एकदम तीर की तरह चलने वाले इस तरह से थे, और वो सारे औजार थे। तो मतलब क्या हुआ कि हर बार ना वो अपडेट हो रहा था, नया वर्जन का आ रहा था। तो उसके हिसाब से हमने माना कि ये जो पहला वर्जन रहा होगा ना सबसे पुराना रहा होगा, स्टार्टिंग में इसी तरीके से लेकर आया होगा, बनाया गया होगा, सेकंड में थोड़ा सा अपडेट किया होगा, थर्ड में अपडेट किया गया होगा और ज़्यादा, ठीक है। जैसे आज के समय हमारा फ़ोन भी इसी तरीके से अपडेट हुआ ना, पहले नोकिया के आते थे फ़ोन अलग अलग से डब्बे डब्बे वाले कि किसी को मार दो तो वो कोमा में चला जाए, पर आज का देखो आप बचा कर चल रहे हो, उसमें कवर लगा रहे हो, टेम्पर लगा रहे हो, तो धीरे धीरे क्या अपडेट होता चला गया और उसका वर्जन जो लुक था वो भी चेंज होता चला गया। उसके हिसाब से ही इसको हमने यहाँ पे पार्ट्स में बांटा, ठीक है, उसकी खासियत के हिसाब से कि क्या खासियत थी, किस हिसाब से खासियत थी, इसके हिसाब से हमने यहाँ पे बांटा। अभी समझ में आ गया होगा आपको कि पुरापाषाण का अर्थ क्या होता है, तो पुराने पत्थरों का युग। उसको हम तीन पार्ट में किस हिसाब से बांटते हैं, तो उसका जो भी खासियत था, जो भी वहाँ पे प्रमाण मिले ना, पत्थर के औजार बाकी चीज़ें, उसके आधार पर हम इसको पार्ट्स में बांटते हैं। साथ साथ में यहाँ पे जो तीन पार्ट में इसको बांटा जाता है तो पूर्व, मध्य और उत्तर के तौर पे इसको हम देखते हैं, ठीक है। और हिस्ट्री टोटल तीन पार्ट में बटा हुआ है, वो भी मैंने आपको डिटेल में बता दिया। अब आगे पढ़ते हैं कि पूर्व पुरापाषाण काल, मध्य पुरापाषाण काल और उत्तर पुरापाषाण काल के अंदर में क्या क्या चीज़ें हैं और किस तरीके से चीज़ें आगे बढ़ती हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ पूर्व पुरापाषाण काल की, तो इसकी पहचान दो तरह के औजारों से की जाती है, जिसके अंदर में गणासा और कुल्हाड़ी तरह के औजार आते हैं, कुल्हाड़ी और गणासा आते हैं। और इन औजारों के बेसिस पे ये पहचाना की पहचान की जाती है कि ये जो औजार है ये पूर्व पुरापाषाण काल के हैं। अब यहाँ पे गणासा क्या होता है, कुल्हाड़ी क्या होता है। कुल्हाड़ी तो सबने देखा होगा, गणासा भी एज लाइक कुल्हाड़ी ही होता है। और यहाँ पे कहा जाए तो गड़ासे का जो संदर्भ है ना, गैर भारतीय संदर्भ में देखा गया। गणासा ज़्यादातर भारत में नहीं मिला और एक तरह से ये भी माना चल मान के चला गया कि शायद ये बाहर से आया होगा, बाहर की चीज़ें हुई होंगी, तो गैर भारतीय संदर्भ में देखा गया। जबकि कुल्हाड़ी तो पहले से, कुल्हाड़ी के पहले से माना जाता था कि कुल्हाड़ी पहले रहा होगा, पुराना रहा होगा, इस तरीके से देखा गया।
ठीक है, तो ये चीज़ें यहाँ पे हैं। तो ये पूर्व पुरापाषाण काल के अंदर में हमें देखने के लिए मिलता है। वहीं पे अगर आप बात करो मध्य पुरापाषाण कालीन सभ्यता के अंदर में कि किस प्रकार से विकसित हुआ, इसमें जो औजारों की पहचान थी ना वो फल्क के द्वारा की गई, शुल्कों के द्वारा की गई। यहाँ पे शुल्क मतलब ये नहीं कि टैक्स लग रहा है वहाँ पे इंटरेस्ट लग रहा है, शुल्क उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। जैसे फोन करते तो वहाँ पे आता है ना कि शुल्क लगेगा, वो शुल्क की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे फल्क की बात कर रहे हैं। और फल्क मतलब क्या होता है कि जो धार होती है ना पत्थर की, जैसे मान लो ये पत्थर है, कोई भी एक पत्थर है और इसका ये वाला जो नुकीला वाला जो साइड है ना, तोड़ तोड़ कर कर तोड़ तोड़ कर थोड़ा सा तोड़ तोड़ के जो नुकीला बना दिया जाता है ना, तो उसको हम फल्क कहते हैं। एकदम किनारा, नुकीला किनारा, उसको फल्क कहते हैं। कोई भी चीज़ है ना जिसका नुकीला वाला साइड आप देख रहे हो ना, उसको फल्क के तौर पर देखा जाता है, उसको फल्क बोला जाता है, शुल्क बोला जाता है। तो इसके और भी कुछ नाम होते हैं, तो अलग अलग आपकी बुक में नाम दे रखा है। लास्ट टाइम मैंने आपको फल्क और यहाँ पे शुल्क बता रहा हूँ, तो ये दोनों नाम आपको याद रखने हैं। तो फलकों के आधार पे ना, क्योंकि वो धीरे से अपडेट हो गया, पहले जो था वो थोड़ा बड़े बड़े थे, ठीक है। अब यहाँ पे जो औजार आया है यहाँ पे फल्क इसके अंदर में यूज होता हुआ दिखने लगा, तो ये थोड़ा अपडेटेड वर्जन यहाँ पे माना गया। औजारों के जो अतिरिक्त जो कुदरने वाले और छीलने वाले भी यहाँ पे मिलते थे। कुदरने वाले क्या होते थे, जिसको काटा जा सके, छीलने वाले जिसको छीला जा सके, अलग अलग तरह के छोटे छोटे औजार थे। ये बेसिकली इसका यूज क्या करते थे, जैसे बड़े जानवर का उन्होंने शिकार किया तो बड़े जानवरों के जो खाल होते थे उसको छीलने के लिए, उसको कुतरने के लिए उसका उपयोग करते थे, उसको छीलने के लिए, उसके मांस को काटने के लिए उसका उपयोग किया करते थे। और और भी अलग अलग उपयोग होता होगा, एक अनुमान लगाया जाता है कि इसके लिए इस समय पे इसका उपयोग किया जाता होगा। तो ये मध्य पुषा मध्य पुरा पाषाण काल का पहचान है। पूर्व पुषा पुरा पूर्व जो पूरा पाषाण काल है उसका पहचान मैंने बताया कि किस आधार पर हम करते हैं, और मध्य पुरा पाषाण काल का यहाँ पे पहचान हम किस आधार पर करते हैं, ये मैंने आपको यहाँ पे बताया। तीसरा हमारा जाता है उत्तर पुरा पाषाण काल। अगर इसके अंदर में हम पहचान की बात करें कि किस आधार पर हम पहचानते हैं, एक जो पुरातत्ववेत्ता होता है, जो इतिहास को स्टडी करता है, जो हिस्टोरियन होता है, ठीक है, जो इन सभी पुरातत्व की चीज़ें जो होती है उसको स्टडी करता है, तो उसको पहचानता क्या है, किसी बेस पे पहचानता है। तो जितने भी धार वाले चीज़ें यहाँ पे मिली, जो औजार मिले धार वाले, जिसके अंदर ब्लेड का यूज़ किया गया, ब्लेड वाला नहीं कि यहाँ पे जेलेट का ब्लेड यूज़ कर रहे हैं उस तरह का ब्लेड नहीं, मतलब जो पत्थर था उसके अंदर में इस तरीके से धार लगाया गया, इस तरीके से उसको बनाया गया कि बहुत धार था उसके अंदर में कि किसी को मारा जा सके, क्या काटा जा सके, ठीक है, नुकीला बनाया गया, अलग अलग तरीके से उसको इम्प्रूव किया गया। तो उस धार वाले कारण से ना उस औजार को हम उत्तर पुरा पाषाण काल से लिंक करते हैं। ये जो औजार रहा होगा ना, ये उत्तर पुरा पाषाण काल का रहा होगा, इस तरीके से हम यहाँ पे लेके चलते हैं, ठीक है, समझ में आता है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन जो मैंने पीछे कई सारे वीडियोस में आपको क्लियर किया था, और देखो पता है Ma History की सबसे अच्छी बात क्या है कि जितने भी आपके बुक है ना, चाहे आप एम एच आई वन से लेकर एम एच आई टेन तक का कोई सा भी बुक उठा लो, सारे बुक एक दूसरे से इंटरलिंक है।
ठीक है, जो भी बुक आप पढ़ते हो ना, सभी बुक के अंदर में कुछ ना कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो बाकी बुक्स के अंदर में भी हैं और सिमिलर तरीके से वो वर्क करते हैं। ठीक है, मैंने जो इससे पहले एम एच I eight पढ़ाया था, एम एच I ten पढ़ाया था, एम एच I nine पढ़ाया था, उसके अंदर में भी मैंने ये उत्तर पुरा पाषाण काल, मध्य पुरा पाषाण काल के बारे में थोड़ा सा जिक्र किया था कि किस तरीके से वो विकसित हो रहा है, किस प्रकार से वो ग्रो हो रहा है, उसके बारे में मैंने बताया था। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये बनकर आता है कि हमें इसके बारे में जानकारी कैसे मिलती है। ये भी मैंने अभी पीछे एक वीडियो में बताया था, एक वीडियो के अंदर में एम एच I eight के लेसन फाइव के अंदर में हमें पूरा पूर्व पूर्व पाषाण काल, उत्तर पुरा पाषाण काल, मध्य पुरा पाषाण काल, इनके बारे में जानकारी कैसे मिली। पहला चीज स्रोत क्या है, और दूसरा चीज कि सिर्फ पत्थर के औजारों के आधार पर हम क्यों इसकी पहचान कर रहे हैं, कोई क्या कोई और दूसरा साक्ष्य प्रमाण नहीं थे। ये एक क्वेश्चन रहता है और हर एक हिस्टोरियन, हर एक हिस्ट्री के जो भी स्टूडेंट है ना, उसके माइंड में क्वेश्चन रहना चाहिए कि सर सिर्फ आप पत्थर के औजारों के बेसिस पे ही क्यों उसकी पहचान कर रहे हो और कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है पहचान करने का। तो देखो, सबसे पहले अगर मैं पहला क्वेश्चन का आंसर दूं कि स्रोत क्या है, तो जो हम जिस टाइम पीरियड को स्टडी कर रहे हैं ना, उस टाइम पीरियड के अंदर में कोई भी लिखित प्रमाणिक स्रोत नहीं मिलता था कि इस तरह का लिखित प्रमाण स्रोत है, यहाँ पे ये चीज़ था वो चीज़ था, ऐसा कुछ भी कोई भी प्रमाणिक स्रोत नहीं मिलता है। ठीक है, इस टाइम पर जो भी स्रोत मिले ना वो पुरातात्विक स्रोत मिले। पुरातात्विक स्रोत भी ऐसा नहीं था कि पूरा भरमार मिला हड़प्पा सभ्यता जैसा कि मृतभांड मिल रहे, शवदाह मिल रहा है, ऐसा नहीं था। वो खुदाई में अलग अलग जगह पे ना उसके थोड़े थोड़े अंश मिलते चले गए, कहीं पे औजार मिले, कहीं पे कुछ मिले, कहीं पे कुछ मिले, जिसके आधार पर एक तरह की कल्पना की जाती है। और अपना जो भी पढ़ रहे हो ना, एक कल्पना पढ़ रहे हो कि ये चीज़ इसका यूज जाता था। ठीक है, अगर मान लो धारदार वाले ब्लेड है, हम यहाँ पे हम कह रहे शिकार के लिए यूज करते थे, क्या पता वो नाखून काटने के लिए यूज करता हो। हमें ये पता नहीं है किसी को भी कि किस चीज़ के लिए यूज किया जाता था, एक अनुमान लगाया जाता है कि इसका उपयोग इस तरीके से इसलिए किया जाता होगा। ठीक है, समझ में आता है। तो सबसे पहला क्वेश्चन का आंसर ये रहा कि भैया वो जो हमारे पास स्रोत है ना वो लिमिटेड है। स्रोत लिमिटेड है, क्यों लिमिटेड है? क्योंकि यहाँ पे साहित्यिक स्रोत नहीं मिलता है, कोई रिटर्न स्रोत नहीं मिलता है, कोई बायोग्राफी नहीं मिलता, कोई फिल्म नहीं मिलता है। यहाँ पे हमें मिलता क्या है, तो यहाँ पे हमें पुरातात्विक स्रोत मिलता है। पुरातात्विक स्रोत भी लिमिटेड मात्रा में मिलता है, बाकी जो पुरातात्विक स्रोत रहे होंगे वो खत्म हो गया होगा। जब आप बात करते हो कि पूरा पाषाण काल उन्नीस लाख वर्ष पुराना है, तो उन्नीस लाख वर्ष पुराना क्या चीज मिलेगा यार, ठीक है। और मध्य पुरा पाषाण काल का जो टाइम पीरियड है अस्सी से लेकर चालीस हजार वर्ष पुराना देखा जाता है, ठीक है यहाँ पे। और उत्तर पुरा पाषाण काल का जो टाइम पीरियड है चालीस हजार से लेकर दस हजार टाइम पीरियड का यहाँ पे बताया जाता है कि इतने लंबे समय को गैप को पूरा करता है। अगर आप पूरी तरह से बात करो कि पूरा पाषाण काल उन्नीस लाख से लेकर दस हजार वर्ष पुराना है, मैंने तो ऊपर पच्चीस से बोला था, यहाँ पे उन्नीस बोल रहा हूँ, ठीक है। उन्नीस से लेकर टोटल दस हजार वर्ष पुराना है, उन्नीस लाख मतलब उन्नीस लाख से सोचो आज से आप उन्नीस लाख वर्ष पीछे जाओगे ना, ठीक है, उन्नीस पच्चीस लाख मतलब ये जब दस लाख वाला टाइम पीरियड चल रहा होगा, आज दो हज़ार तेईस चल रहा है, तो जब दस हजार वाला ईसा पूर्व वाला टाइम पीरियड चल रहा होगा ना, ईसा मसीह से दस हजार साल पहले, वो उससे दस हजार पहले के मतलब पच्चीस लाख वर्ष पहले जाओगे ना, तब यहाँ पे पूरा पाषाण काल की शुरुआत हुई।
तो उसके कारण से यहाँ पे जो प्रमाण थे ना, पुरातात्विक प्रमाण, वो बचे नहीं है, ठीक है। सिर्फ पत्थर के जो थे उसके आधार पर ही हम यहाँ पे अंदाज़ा लगाते हैं कि किस तरीके से क्या चीज़ विकसित हुई। I hope so आपको यहाँ पे अंडरस्टैंड समझ रहे होगे, आप चीज़ों को अंडरस्टैंड आपको करने में आसानी हो रहा होगा और चीज़ों को कल्पना करने में आसानी हो रहा होगा कि क्या चीज़ किस तरीके से चल रही है, ठीक है। चलो अब हम आगे यहाँ पे पढ़ते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम बात करें कि पूर्व पुरापाषाण काल के अंदर में स्टिफ, ठीक है, स्टिफ या फिर यहाँ पे हम आप बोल सकते हो एक तरह से कार्ट्रिज का यहाँ पे पत्थर का प्रयोग किया जाता था, जो इस तरह का देखने के लिए मिलता था, ठीक है। जो क्रिस्टल के आकार के पत्थर होते थे पूर्व पुरापाषाण काल में इस तरह के पत्थरों का भी उपयोग किया जाता था, ठीक है। जो सबसे पहला एज था ना, वहाँ पे इस तरह के पत्थरों का उपयोग किया जाता था। वहीं पर अगर आप मध्य पुरापाषाण काल के अंदर में आओगे ना, तो ये जैस्पर के अधिक प्रयोग करने का प्रमाण मिलता है। इस तरह के जो पत्थर होते थे ना, उसको जैस्पर बोला जाता था। इस तरह के पत्थर तो बहुत सुंदर लगते हैं। अगर आप नदी उदी के पास जाओगे, रेत वेत के इलाके में जाओगे ना, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा ये देखने के लिए मिल जाएगा इस तरह के पत्थर। और इसी तरह के जो पत्थर होते थे ना, आप यहाँ पे मैंने डायरेक्ट यहाँ पे ना विकीपीडिया से फोटो उठा के डाल रखा है, तो आप भी डायरेक्ट जाके चेक कर सकते हो। अलग अलग नामों को चेक किया करो जिससे आपको अंदाजे मिले और उसको इमेज कर इमेजिन करने में ना, कल्पना करने में आपको आसानी हो कि इस चीज़ का मतलब ये है। अब जितने बंदों को नहीं पता कि यहाँ पे कुल्हाड़ी क्या होता है, या फिर जो आगे यहाँ पे मैंने बताया आपको कुल्हाड़ी के साथ में मैंने क्या बताया, गड़ासा क्या होता है, अगर नहीं पता तो उसको जाके सर्च करो कि किस तरह का होता है, उसका आकृति अगर आपके माइंड में रहेगा ना, तब आप उसको रिलेट कर पाओगे ज़्यादा जल्दी। अब किन लोगों को नहीं पता होगा गड़ासा क्या होता है, जो दिल्ली में रह रहे हैं, जो गाँव से बिलोंग करते हैं, जो गाँव आना जाना है जिनका देखा है, जिनके दादा परदादा रहे हैं, जिनका खेती बाड़ी रहता है, उनको पता होगा गड़ासा क्या होता है। पर जो लोग दिल्ली में ही शिफ्ट है या कोई ऐसे बाहर एरिया में रहते हैं तो उनको नहीं पता होगा। तो उसके लिए गूगल का यूज़ करो जिससे आपके माइंड में एक इमेज क्लियर हो कि हाँ ये चीज़ ये है, जिससे आप स्टोरी को रिलेट कर सको, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे इन तरह के पत्थरों का उपयोग करके यहाँ पे औजार बनाया जाता था। पूर्व के अगर आप देखोगे, पूर्व और मध्य पुरापाषाण काल के युग के अंदर में औजार बनाने की जो प्रौद्योगिकी जो था काफ़ी सरल देखा जाता है। पहला और सेकंड जो एज था ना, काल था, पूर्व पुरापाषाण काल और मध्य पुरापाषाण काल का जो पूरा टाइम पीरियड है, वहाँ पे औजार बनाने की जो तकनीक थी, प्रौद्योगिकी विधि थी, वो ईजी देखी जाती है। वहीं पर अगर आप बात करोगे कि सलकों का मूल जो था, देखिए जैसे अंडे जो होते थे ना, अंडे के जो सल्क होते थे, ऊपर का जो कवर होता था, उससे भी ना यहाँ पे अर्थ पत्थरों के टुकड़ों का पृथक कर दिया जाता था, अलग अलग करके। मतलब एक तरह से जैसे अंडे को छीलते हो, अंडे को छील के ऊपर वाला जो टुकड़ा होता है, पार्ट होता है, हटा के फेंक देते हो, उसी तरीके से पत्थर का ना एक पत्थर लिया गया और पत्थर के ऊपर से ना धीरे धीरे करके, धीरे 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 करके साइड साइड से तोड़ तोड़ के, ऊपर से तोड़ तोड़ के, जैसे सल्क होता है ना अंडे का ऊपर का कवर होता है, उसको हटाते हैं, उसी तरीके से हटाकर वहां पे औजार बनाया जाता था, जिससे धारदार हो जाता था ये चीजें, ठीक है। पूर्व पुरापाषाण काल के युग के अंदर में गड़ासे जैसे औजारों के ऊपर औजारों औजारों को सिरों से छीला जाता था, जो सिर होते थे ना उसके उस साइड से उसको छीला जाता था, धीरे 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 उसको छील कर उसको बनाया जाता था, औजार बनाया जाता था। गड़ासे का उपयोग किया जाता था छीलने के लिए, और भी इस तरह की चीज़ों का उपयोग यहाँ पे किया जाता था। कुल्हाड़ी और हस्त कुठार की बात करोगे तो हस्त कुठार मतलब क्या, हाथ से पकड़ने वाला कुठार जैसा एक हथियार होता था जिसको छीले गए द्विमुखी और औजार भी कहा जाता था। इसको दो तरफ से छीला जाता था, इसके कारण से इसे छीले गए द्विमुखी औजार के तौर पे देखा जाता था, क्योंकि दोनों साइड से ये वर्क करता था। ठीक है, उस युग की अगर आप बात करोगे तो अश्य अंश पिंडों के आधार पर सावधानी पूर्वक तैयार किया जाता था। ऐसा नहीं होता था ना, जैसे बचपन में मैं मुझे याद है बचपन के अंदर में क्या होता था, हम पत्थर से ना पिट्ठू ग्राम करके एक गेम होता था दिल्ली में, मैं खेलता था। तो उसके अंदर में क्या होता था, पत्थर को ना हम गोल सर्कल में काटते थे और उसको लेकर एक सर्कल के अंदर में यहाँ से ऐसे करके फेंकना होता था, जिसका इसमें गया तो मतलब इस तरह कुछ करके गेम होता था। गेम के अंदर में क्या होता था कि जो भी पत्थर होते थे ना आसपास में, पत्थर ढूंढ ढूंढ के लाते थे अलग अलग तरह के, और उसको हम ना अलग अलग शेप में काटते थे जिससे पत्थर स्मूथ बन सके, अच्छा बन सके, और जो हम फेंके ना इस जगह से तो डायरेक्ट इस गोल सर्कल में जाकर गिर सके। इस तरह का हम करते थे। तो हमें करते समय ना बहुत सावधानी रखना पड़ता था कि जी एकदम सही सही से काटा जाए, अगर सही से नहीं तोड़ रहे, सही से नहीं कर रहे तो पत्थर टूट जाता था, फिर सारा मेहनत बेकार। तो यहाँ पे सेम चीज़ की बात की गई है कि जब उन सब चीज़ों को तैयार किया जाता था तो ये सब की सावधानी बरता जाता था कि किस तरीके से हम औजार को तैयार कर रहे हैं। इसके साथ ही साथ पत्थर के एक टुकड़े को अनेक फल को फल के निकाले जाते थे। ऐसा नहीं होता था कि एक अंडे में से इतना छिलका तो इतना निकल रहा है, ठीक है, एक पत्थर में से इतना ही छिलका वो निकलेगा, फलक निकलेगा, ऐसा कुछ नहीं होता था। उसके अंदर में से अनेक फलक निकलेंगे और आपको समझ में आएगा कि हाँ इस तरीके से औजार बन रहा है। अभी कुछ दिन पहले मैंने यूट्यूब पे भी एक वीडियो देखा था जिसमें किस तरीके से आरंभिक काल के अंदर में पत्थर के औजार बनाए जाते थे उसके बारे में डिटेल में बता रखा था। ठीक है, तो अगर मुझे वो वीडियो मिलती है ना तो मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपके साथ जरूर साझा करूंगा, जिससे आप उसको समझ पाओगे कि किस तरीके से पत्थर के औजार बनाए जाते थे। आगे हम बात करें तो इसके लिए महीन दाने वाले पत्थरों का उपयोग किया जाता था। ऐसे पत्थरों को सिलेक्ट किया जाता था ना जिसके दानेदार हो, महीन दाने हो, जिसको तोड़ने में आसानी हो। ठीक है, ऐसा ना हो कि ऐसा पत्थर ले लो जिसको तोड़े ना और बाकी नुकसान हो जाए अलग। ठीक है, तो इस तरह की चीज़ों का उपयोग किया जाता था। इसकी जो उपयोगिता होती थी कुछ इस तरह से होती थी कि तेज़ धार वाले औजार बनाए जाते थे। इसकी प्रौद्योगिकी थोक उत्पादन किया जाता था, एक दो नहीं थोक में उत्पादन करते थे इसका। ठीक है, और औजार बनाने के लिए अधिक सक्षम तरीके का उपयोग यहाँ पे किया जाता था। ठीक है, आगे हम बात करें तो उत्तर पुरा पाषाण काल के बारे में मैंने यहाँ पे आपको पूर्व पुरा पाषाण काल और मध्य पुरा पाषाण काल के बारे में तो यहाँ पे पूरा बताया ही। अब यहाँ पे मैं बताऊँ आपको तो उत्तर पुरा पाषाण काल के बारे में अगर हम बात करें तो जो औजार थे ना ये प्रचुर मात्रा के अंदर में हमें यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं, क्योंकि धीरे धीरे अपग्रेड होता चला गया, हर बार नया वर्जन अपडेट होता यहाँ पे आता है। तो उत्तर पुरा पाषाण काल में अपडेटेड वर्जन यहाँ पे आ गया औजारों का। उनका जो उपयोग था ना विभिन्न कामों के लिए किया जा सकता था। इसी काल के अंदर में औजार बनाने के लिए हड्डियों का भी प्रयोग किया गया। औजार के आकार जो थे धीरे धीरे छोटा होता चला गया और पूरा पाषाण काल के विशेषता भी इसी के आधार पर है कि औजार जो है ना धीरे धीरे अपग्रेड होता चला गया, छोटा होता चला गया।
सबसे बड़े जो औजार होते थे पूरा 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 पूर्व पुरापाषाण काल के अंदर में हमें बड़े औजार देखने के लिए मिले, मध्य पुरापाषाण काल के अंदर में छोटे औजार देखने के लिए मिले और उत्तर पुरापाषाण काल के अंदर में सबसे छोटे औजार हमें देखने के लिए मिलते हैं, छोटे और धारदार औजार। ये मध्य भारत के स्थल थे जहाँ पे उत्तर पुरापाषाण काल के हमें औजार देखने के लिए मिलते हैं, जहाँ पे भीमबेटका, ठीक है, होशंगाबाद जिले, ठीक है, आदमगढ़ पहाड़ी क्षेत्र, यहाँ पे इस तरह के औजार यहाँ पे पाए गए। पूर्व और मध्य पुरापाषाण काल की अगर आप बात करोगे तो इंसानों के जो व्यवसायों की पहचान थी अधिकाधिक छोटे आकार के औजारों से होती थी। अगर यहाँ पे एक ये भी लॉजिक लगा के चला जाता है कि क्या पता जो मनुष्य वहाँ पे रहे होंगे वो व्यापार भी करते होंगे, क्या पता औजार का ही लेन देन करते होंगे। जैसे आजकल जो होता है आदिवासी लोग होते हैं या फिर जो पहाड़ी लोग होते हैं, बहुत सारे लोग होते हैं जो लोहार का काम करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह घूमते हैं और औजार बेचते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से एक अनुमान लगाया जाता है क्या पता इतनी बड़ी मात्रा में अगर औजार बना रहे हो तो क्या पता औजार का भी काम करते हो, औजार का व्यापार करते हो, तो इस तरीके से इनको व्यवसाय के तौर पे भी इसको देखा जाता है। पुरापाषाण काल की अगर आप बात करोगे तो औजारों की जो उपलब्धता थी किस जगह पे कैसे मिली है उपलब्धता, जो खुदाई के अंदर में हमें पुरातात्विक विभाग को किस तरीके से औजार मिली है, तो खुले में तथा पत्थरों के आवासों स्थल में, ऐसी जगह पे जहां पे पत्थर के आवास स्थल थे वहां पे औजार हमें प्राप्त हुआ। कच्चे माल के स्रोत या निकट कारखाने स्थल में जहां पे औजार निर्मित किए जाते थे, ऐसी जगह को फाइंड आउट किया गया ना जहां पे ऐसा लगा कि ये कच्चे माल का स्रोत है, यहाँ से ये पत्थर का उपयोग किया गया होगा, ये जो पत्थर है इस जगह से लाया गया होगा, उस जगह पे आसपास में खुदाई करने के बाद हमें वहां पता चला कि ये औजार निर्मित किया जाने वाला स्थान है, यहाँ से हमें औजार प्राप्त हुआ। आवास स्थल और कारखाना स्थल, जहाँ पे लोग रहते थे, जहाँ पे वो काम करते थे, उसके आसपास के स्थल से औजार मिला। औजारों का जो विस्तार है किस तरह से फैला उसके हिसाब से हमें पता चला कि इस तरह से यहाँ पे मिला। नदियों के तटों के किनारे से भी हमें औजार की उपलब्धता में प्राप्त हुई कि यहाँ पे ये चीजें औजार मिल रही हैं। अब देखो छोटा सा तो देश है नहीं ना, छोटा सा जगह है नहीं कि आप कहीं पे भी खुदाई कर दो तो मिल जाएगा। तो किस हिसाब से क्या अनुमान लगाया जाए कि कहाँ पर क्या चीज़ है, उसके लिए इस तरीके से उसकी उपलब्धता देखी गई, उसके हिसाब से औजार को यहाँ पे फाइंड आउट किया गया, ठीक है। थोड़ा सा समझते हैं डिटेल में। यहाँ पे एक रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी व्यूवर्स से, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। The e nub के ऊपर में आपको Ma History से रिलेटेड सारी वीडियोस मिलने वाली हैं, Ma History से रिलेटेड, बी ए से रिलेटेड, और अगर आपके माइंड में कोई हिस्ट्री की टॉपिक है तो आप उसको भी पुटअप कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में, वहाँ पे उसकी भी वीडियो हम लेकर आएंगे। और नब इन्फो पे जितनी भी आपकी कॉलेज से रिलेटेड अपडेट है, असाइनमेंट हो गया, एग्जाम हो गया, IGNOU से रिलेटेड जो भी अपडेट है आपको टाइम टू टाइम यहाँ पे नब इन्फो पे मिलने वाला है। तो हमारे दोनों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अभी हमारे जो चैनल के सब्सक्राइबर वो साठ हज़ार हो चुका है और हम इसको जल्दी से जल्दी एक लाख के करीब में पहुँचाना चाहते हैं। तो फटाफट जितने भी स्टूडेंट हैं, जो भी व्यूवर्स हैं, उनको अगर हमारी वीडियो वैल्यूबल लग रही है, अगर उनको हमारी जो टॉपिक समझ में आ रहा है और लग रहा है कि हम आपके लिए यूज़फुल है, हमारी वीडियो यूज़फुल है, हमारी वीडियो वैल्यूबल है, तो आप हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों तक भी पहुंचाएं। और यहाँ पे अगर आपको Ma History का नोट्स चाहिए तो डायरेक्टली आप गूगल Blogger पे जा सकते हैं, Blogger का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से डायरेक्टली जाकर आप उस नोट्स का यूज़ कर सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पे करने की जरूरत आपको पड़नी नहीं है।
यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे बात करें, जैसे कि उपलब्धता हमने देखा कि औजार यहाँ यहाँ पे उपलब्ध थे। यहाँ पे सबसे पहले जब इतिहासकार देखते हैं तो यहाँ पे ये देखा गया कि जो घनी बस्ती वाला क्षेत्र था ना, घना घनी वनस्पति वाला क्षेत्र, जहाँ पे ज़्यादा पेड़ पौधे थे, जहाँ पे ज़्यादा जंगल था, उन सब क्षेत्रों के अंदर में इन सब चीज़ों का प्रमाण ज़्यादा नहीं मिला, एक तरह से ना ही मिला। जैसे आप केरल की बात करो, केरल क्या घनी बस्ती वनस्पति वाला क्षेत्र है, तो वहाँ पे ये सब चीज़ें नहीं मिली। इसका रीज़न ये था कि ये हमेशा उस जगह को फाइंड आउट करते थे जहाँ पे पत्थर हो, जहाँ पे पानी हो, प्रॉपर तरीके से एक रहने का साधन हो। जैसे आप देखोगे तो हिमालय की तलहटी में, ठीक है, मध्य भारत की मध्य भारत की पहाड़ियों की सीमा में और गंगा के किनारे पर, ठीक है, थार रेगिस्तान के किनारे पर और अधिकांश मध्य प्रायद्वीप भारत के अंदर में, इन सब जगहों पे ये पुरातात्विक स्थल का प्रमाण यहाँ पे मिला है। पुराता जो पूरा पाषाण मध्य पाषाण की जो अन्य साक्ष्य कला है कि क्या प्रमाण है, किस आधार पर हम पूरा पाषाण और मध्य पाषाण के जो हम प्रूफ के बारे में बात करते हैं, साक्ष्य के बारे में बात करते हैं कि क्या प्रमाण है, क्या साक्ष्य है। तो यहाँ पे हमें क्या दिखता है कि पाषाण के जो पत्थर की खुदाई हुई ना, उससे हमें पता चला, पत्थरों की कटाई से हमें पता चला, गुफाओं के अंदर में जो चित्र मिले ना हमें, चित्रकारी के जो प्रमाण मिले उसके आधार पर हमें पता चला, जो यहाँ पे बसेरे थे ना, जो अलग अलग बसेरे बने हुए थे जिसके आधार पर हमें पता चला, जो पता खुदाई के अंदर में ये चीज़ इस तरह से निकले, उसके आधार पर हमें पता चलता है कि ये पूरा पाषाण या मध्य पाषाण की कलाएं थी। ठीक है, थोड़ा सा और ही इसको हम समझते हैं। भौगोलिक दृष्टि से अगर आप देखोगे तो उन क्षेत्रों तक सीमित जहाँ पे सेल समूह उपलब्ध थे, सेल समूह क्या, जहाँ पे पत्थर उपलब्ध थे वहाँ पे हमें औजार मिले, वहाँ पे हमें रहने के प्रमाण मिले। ठीक है, जैसे जैसे भारत के विस्तृत बलुआ और पत्थर, जो बलुआ पत्थर होता है, समूह के बारे में प्राय चित्रकारी बनाई गई थी अलग अलग जगह पर ना, जैसे बलुआ पत्थर का उपयोग करके अलग अलग चीज़ों का उपयोग करके, ठीक है, वहाँ पे चित्रकारी जो किया गया था उसके आधार पर वहाँ पे हमें प्रमाण मिलता है कि यहाँ पे ये लोग रहते थे, यहाँ पे ये चीज़ें इस तरीके से चलती थी। ठीक है, आगे मैं बात करूँ तो मध्य भारत के अतिरिक्त तो उत्तर भारत के लद्दाख में खुदाई के दौरान पत्थर पहले ही मिल चुके थे। लद्दाख के अंदर में भी खुदाई हुआ तो उसके अंदर में भी वहाँ पे हमें पत्थर मिला, उसके बारे में भी जानकारी मिली कि यहाँ पे ये कला इस तरीके से विकसित हुई होगी। यहाँ पे हम बात करते हैं पोर्टेबल कला के बारे में। पोर्टेबल कला क्या होता है, तो देखो कुछ तरह की इमेज जो थी ना चित्रकारी के रूप में यूज की गई, जहाँ पे पेंटिंग बनाई गई थी दीवारों के ऊपर में, गुफाओं के अंदर में, पत्थरों के ऊपर में पेंटिंग की गई। और उस पेंटिंग के अंदर में क्या होता था कि एक के ऊपर एक के ऊपर एक दबती चली जाती थी, तो सही तरीके से ना ज्ञात करना, सही तरीके से जो टाइम पीरियड है चित्रकारी का, वो संभव नहीं हो सकता था। इसका रीजन क्या था ना कि एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक पेंटिंग होती चली गई थी। ठीक है, तो सही तरीके से हमें पता नहीं चल पाता था। तो यहाँ पे जो एक था ना पोर्टेबल कला, पोर्टेबल पेंटिंग, ये पोर्टेबल या फिर आर्ट, ये होता क्या था, तो इस तरह के कुछ ना कार्टून या मतलब डिजाइन के ना जानवरों का निर्माण किया जाता था, अलग अलग जानवरों की आ, मिट्टी से, अलग अलग चीज़ों से, पत्थरों से बनाकर यहाँ पे इस तरह से मूर्तियाँ बनाई जाती थी। एक तरह से खिलौना कह सकते हो, मूर्तियाँ कह सकते हो, आर्किटेक्ट कह सकते हो, कुछ भी कह सकते हो। आज के समय तो हम इसको घर सजाने के लिए यूज़ करते हैं, पर उस टाइम पे जो मिली ना चीज़ें, तो उसके बेसिस पे ये अंदाजा लगाया गया कि किस तरीके से इसका उपयोग किया जाता था।
राजस्थान के अंदर में शुतुरमुर्ग के सज्जित अंडे मिले, जिसको सजाने के लिए, सज्जित मतलब क्या, प्रॉपर तरीके से सजाने के लिए अंडे का यूज किया गया, ठीक है। जो रेडियोकर्मी जो कार्बन सी फोर्टीन होता है उसकी विधि के अनुसार से पता चला कि चालीस हज़ार वर्ष पुराना है ये, ठीक है। और पाटने, पाटने एक जगह है, पाटने कहाँ पे है ये भी आप बता सकते हो कमेंट बॉक्स के अंदर में। देखते हैं कितने स्टूडेंट को पता है कि पाटने कहाँ पर स्थित है। तो पाटने या पा, इसको पाटने या पटन भी बोलते हैं, ठीक है, पटन भी बोलते हैं। तो पाटने के अंदर में अंडे के छिलके मिले जो पच्चीस हज़ार वर्ष पुराना है। वहीं पर अगर राजस्थान की मैं बात करें तो वहाँ पे चालीस हज़ार वर्ष पुराना है, यहाँ पे पाटने में पच्चीस हज़ार वर्ष पुराना वो छिलके मिले। और ये सेल चित्र के रूप में उपलब्ध थे, ठीक है। अलग अलग जगह पे जो चित्र बने हुए थे ना, सेल चित्र, वहाँ पे शुतुरमुर्ग के अंडे का उपयोग किया गया, कहीं पर अंडे को सजाया गया था। तो इस तरीके से यहाँ पे इस चीज़ को हम देखने के लिए मिल जाता है। प्रारंभिक जो चित्रकारी था शिकारी और संग्रहण दृश्य के ऊपर में केंद्रित था। स्टार्टिंग के अंदर में जो भी चित्रकारी की गई ना, जो भी उस हमें प्रमाण मिली चित्रकारी की, वो ज़्यादातर वहाँ पे जानवरों का उपयोग किया गया, जानवरों को प्रमुखता दी गई। और वहाँ पे इस तरीके से ध्यान केंद्रित करके बनाया गया कि शिकारी और संग्रहण चीज़ों पे हम वहाँ पे फोकस कर रहे हैं, उसके ऊपर में बताया गया। शिकार का जो चित्रण था यथार्थ शिकार का प्रभावित करता हुआ दिखाया गया कि किस तरीके से शिकार किया जा रहा है, किस तरह से मारा जा रहा है, किस तरह से चीज़ें की जा रही हैं, उसको लेकर यहाँ पे डिफाइन किया गया, उसको लेकर यहाँ पे बताया गया। तो दोस्तों यहाँ पे जो चैप्टर था हमारा second chapter M H I zero six का यहाँ पे एंड होता है। तो आप सभी व्यूवर्स से मैं रिक्वेस्ट यही करूँगा कि जो भी स्टूडेंट हैं पीछे के लेसन को भी पढ़ें। एम एच आई सिक्स का पीछे मैंने कई सारी वीडियोस डाल रखे हैं, लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियोस डाल रखा है, उसको पढ़े जिससे आपका सिलेबस क्लियर हो सके। और जो बाकी बुक है ना उसको भी सीरियस लेके चले, क्योंकि सारे बुक इंटरलिंक हैं। अगर आप M H I zero eight पढ़ते हो, M H I zero ten पढ़ते हो, M H I zero one पढ़ते हो, तो आपको ये फील होगा कि ये जो सारी बुक है ना कहीं ना कहीं एक दूसरे से रिलेटेड है। सभी बुक के अंदर में ऑलमोस्ट एक ही चीज़ हम बात कर रहे हैं, ठीक है। अभी मैंने कल आपको पढ़ाया था कि किस तरह से स्रोत क्या है, किस तरह का क्या स्रोत है, किसके बेसिस पे आपको पता चलता है कि क्या हड़प्पा सभ्यता का क्या प्रमाण है, वो मैंने डिटेल में पढ़ाया था और आज हम उसका यूज़ कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। कल मैंने यहाँ पे पूरा पाषाण काल के बारे में एम एच आई एट के अंदर में पढ़ाया था कि पूरा पाषाण काल का विकास किस प्रकार से हुआ, मानव समाज का उद्भव किस प्रकार से हुआ और शिकार और संग्रहण समाज क्या था, ये मैंने आपको पढ़ाया था और आज इस चैप्टर के अंदर हम यूज कर रहे हैं। तो यहाँ पे अलग अलग बुक के हिसाब से मत देखो कि वो अलग बुक है ये अलग बुक है। अगर आप एक साथ लेकर चलोगे ना, सारी बुक्स को पढ़ोगे सही डिटेल में, तब आपको समझ में आएगा और सारी बुक एक दूसरे से लिंक है, ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो यहाँ पे मैं वीडियो एंड करूंगा, बट वीडियो के लास्ट में एक रिक्वेस्ट रहेगा सभी व्यूवर्स से, हमारे सभी the e nub के परिवार से, कि हमारे the e nub channel की जो लिंक है उसको, हमारे वीडियो के लिंक को, चैनल के लिंक को अपने दोस्तों तक पहुंचाएं। जो भी आपके आसपास में दोस्त हैं जो Ma History करने की सोच रहे हैं, बी ए करने की सोच रहे हैं, या फिर कोई कॉलेज में एजुकेशन कर रहे हैं, तो उनको जरूर हमारे लिंक शेयर करें और उन्हें बोले कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। The e nub के ऊपर में आपको Ma History से रिलेटेड, एम जो एकेडमिक से रिलेटेड सारी वीडियोस टाइम टू टाइम मिलने वाली है। और नब इन्फो पे आपको जितने भी कॉलेज से रिलेटेड अपडेट है, IGNOU से रिलेटेड अपडेट है, ड्यू से रिलेटेड अपडेट है, वो आपको टाइम टू टाइम मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। नोट्स चाहिए डायरेक्टली गूगल Blogger पे जा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं वीडियो एंड करूँगा। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.